Hello guys, welcome back to our channel. So guys, main question ये है कि MHT-CET कौन से Courses के लिए यहाँ पे अप्लीकेबल होती है। जो भी आप अभी न्यू स्टूडेंट्स हैं MHT-CET 2022 देने वाले हैं उनके लिए ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने MHT-CET नहीं दी तो कौन से प्रॉब्लम्स यहाँ पे अराइज हो सकते हैं और कौन से Courses नहीं कर सकते हैं, एंड अगर MHT-CET exam दी तो कौन से कौन से Courses के लिए हम एलिजिबल हो जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप, आप MHT-CET देते हैं तो आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं। ओके, इंजीनियरिंग कर सकते हैं और जेई के थ्रू भी इंजीनियरिंग होता है, बट MHT-CET देने से आप अपने महाराष्ट्र स्टेट लेवल के कॉलेजेस पे आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं। देन आप फार्मेसी भी कर सकते हैं, अगर जिसको भी फार्मेसी में यहाँ पे इंटरेस्ट है वो भी फार्मेसी कर सकते हैं, और आप एग्री भी कर सकते हैं। ओके, तो ये तीन Courses के लिए आप एलिजिबल हो सक हो जाते हैं MHT-CET देने के बाद। ओके, अगर आप अच्छे तरीके से अच्छा स्कोर कर, करते हैं MHT-CET में तो आपको अच्छा कॉलेज भी मिलेगा एंड देन आपको अच्छी ब्रांच भी मिलेंगी इंजीनियरिंग में। एंड ऐसे ही आपको अगर MHT-CET से रिलेटेड अगर सिलेबस वगैरह चाहिए तो आप कमेंट्स में बताइए, मैंने आपको सिलेबस वगैरह सब कुछ प्रोवाइड किया है, तो चैनल पे जाके देख लीजिए। ओके, अगर कुछ नीड होगी MHT-CET से रिलेटेड तो आप पूछ सकते हैं। ओके, तो दैट्स इट फॉर टुडे, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.